आप सबी को गडेश तीकि एक धेर सारी शुब कामना है और हमारी कॉलने में बाबा का आगमन हो चुका है तो थोड़ा डिस्टरबंस होगा क्योंकि वो डोल ताशे सब बजाते हैं तो थोड़ा डिस्टरबंस होगा उसके लिए सौरी और सबसे पहले मैं आपको एक बात बत चाहते हूं कि मैं आपके लिए Q&A सेशन लेके आने हाले हूं Q&A मतलब Q&A मतलब Q&A क्योंकि बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट में बहुत से क्वेशन्स पूछते हैं तो मैंने सोचा कि मैं इस पर एक वीडियो बनाओ तो अगर आपके कुछ डाउट हो या कुछ आप क ताकि मैं वो सभी Q&A के आंसर आपको एक वीडियो बना के इसमें दे दूगी और हाँ अभी फेस्टिवल सीजन ओन हो चुका है तो अभी कंटिंडियोसी फेस्टिवल तो आते ही रहेंगे तो इसलिए मैं आपको फेस्टिवल रिलेटेट मतलब डेको रिटीव जो आइट इसलिए मैंने फ्लावर का बास्केट बनाया है मैं आपके साथ उस वीडियो के शेयर करने जा रही हो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइब कीजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना ना भूले और कुछ उजा हो तो प्लीज क कर सकते हैं तो अचे लिए स्टार्ट करते हैं तो हमें फ्लावर माइकरेम फ्लावर बास्केट बनाने के लिए चाहिए माइकरेम कॉड मैंने यहाँ पर एलो कलर की माइकरेम कॉड ली है आप यहाँ पर कोई भी कलर यूज कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर यह सखा लाएटर कि रिंच की है, और नीचे जो हम रिंग लगाएंगे, वो हम राउन्ड सरकल रिंग लगाएंगे, तो हमारी यह जो रिंग है, साढ़ेचह रिंच की है, और कुछ मल्टी कलर बिट्स है, यह स्क्वेयर बिट्स मेंने यह उस्कियों है, आप चाहे तो यहाँ पर अलग अलग बीड्स यूज़ कर सकते हैं और हामेशा की तरह लाइटर वो सीजर तो चलिए फ्रेंट स्टाट करते है तो फ्रेंट्स मैंने बास्केट बनाने के लिए यहाँ सबसे पहले मैंने आठ कॉड लिये है ये हमारे अड़े मिटर के कॉड है ध्यान रख्यए सिर्फ आठ कॉड ही हमें अड़े मिटर के लिए नहीं 2.5 मिटर के उसके बाद में जितने भी मैं यहाँ पे कॉड लगांगे वो सभी 1.5 मिटर की होँगे तो सबसे पहले मैं चार कॉड लोगी और मैं सबसे पहले इस कोने से स्टार्ट करूंगी तो देखें यह जो हमारी कॉड है इनको हम पहले मेजर कर लेंगे तो देखें मैंने यहाँ पे यहाँ की कॉड है यह मैंने 70 cm यहाँ पे छोड़ दी है कर दो दो कमार फेसमें इसे यहाँ करें मतल Turkish state foreign तो 75 मоп थहाँ करें कि यहां पर जिस तरह से अमने यह कॉड लगा है उसी तरह से हमें यहां पर भी कॉड लगा निया तो मैं आपको बता देती हूँ कि यह जो मेने टू एन हाफ मिटर के कॉड यहां पर एक्स्टा मतलब लिये है वह मैंने हैंडल के लिए लिए है जो बासकेट का हैंडल है वह बनाने के लिए हमने थोड़ी एक्स्टा कॉड ली है तो यहां से हम अभी सिंपल नौट स्टार्ट करेंगे कर दो बता हैंडल नौट स्टार्ट करेंगे अब दूसरी साइट से भी सिंपल नॉट लगा लेंगे तो देखिए फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने 12-12 नॉट लगा के यह कॉलम रेडी कर लिये है अब जो है हमें इनको मिलाते हुए फिर से कॉलम बनाना है तो देखिए यहाँ पर चार कॉर्ड है और यहाँ पर चार है तो मैं यहाँ का एक छोड़ दूँगी और इस से एक छोड़ दूँगी और यह बीच वाले जो है इनको मिला लूँगी और यह जो कॉर्ड हमारे साइ के हैं इनसे हम यहाँ पर नॉट लगाएंगे थोड़ा खीच के एड़िस कर लेंगे कोड को अब फिर से नॉट लगाएंगे पिक हम राक्स बालाएंगे खीच को कि कैम जडि डियन बंदो को तो देखिए मैंने यहाँ पे 20 नौट लगा कि कॉलंम बनाया है यह कुछ इस तरह से इसका हैंडल बनेगा जैसे कि हमने यहाँ पे कॉलं में पर गॉलम बनाएं फिर से हम उसी तरह से यहाँ पर दो कॉलम में गएंगे और सेम नौट लगाएंगे जितने के हमने यहाँ पे लगाए है तो हम इसे फिट से डिवाइट करेंगे चार पॉड यहाँ पे और चार यहाँ पे कि अधिवाँ माम ते बार के दरेंगे । फिर से और जायाए व EL+, कर दो हम दो達ाहल पी说 कृulative रहाँ पी से डिय से बहाँ चार जैज बनना लिया है तो अब हमें इसे रिंग से अटेच करना है मैंने आलरड़ी यहाँ पर किया है और दुसरा में आपको बताऊंगे इस जो कॉड़े इनको इस तरह से नीचे से लेंगे रिंग उपर और कॉर्ड नीचे और कॉर्नर पर इसे लगाएंगे किक कॉर्नर पर और रिंग के उपर से कॉर्ड लेके इस तरह से डबल लॉक करेंगे जबला पर बार पर लिंग उता है से लेगे इसे खरोर से लेगे इस जबलान्गपने के गिसद nationally vom मेंगेना से खरा हमें एसे दकमेंगे कॉर्नर पर कॉर्ड़। तो दिखें फ्रेंड्स ये हमारा हैंडल बन चुका है अब जो है हम इसमें कॉड डालने है अब हम इसमें और कॉड डालने हैं कॉड वन एन हाफ मीटर की है इसमें इस तरह से डबल किया है और इस तरह से अंदर की साइड से फिर बाहर निकाला फिर इसे एको राउंड इस तरह से अंदर लेंगे फिर बाहर निकालेंगे ठीक दूसरी साइड से भी कोड को इस तरह से डबल कर लेंगे इसे बहर कोड को इस तरह से अंदर डालेंगे और बाहर निकालेंगे इसी तरह दुसरी कोड को भी इस तरह से अंदर डालते हुए बाहर निकालेंगे तो यह एक लूप तैयर हो जाएगा इस तरह से हमें सारे कोड यहाँ पर लगाने हैं तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पूरे कॉड लगा लिये है और यह जो मैंने वन एन हाफ मीटर की जो कॉड लगाए है यह टोटल 32 कॉड है पूरे यहाँ पे जितने भी मैंने लगाए वो 32 है और यह जो हमने हैंडल के लिए यूज किया था वो 2.5 मीटर के 8 कॉड थे तो यह जो टोटल इसके कॉड है वो टोटल कॉड इसके 40 है तो अब हम यहाँ से सिंपल नॉट स्टार्ट करेंगे कर दो यहाँ से स्टार्ट कर दो यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो इसी तरह से सिंपल नॉट लगाती हुए यह पूरा स्क्वेर हमें कम्प्लीट करना है तो देखिए यहाँ पर मैंने तीन लाइन सिंपल नॉट लगा है उसके बाद में हम यहाँ पर बिड्स डालेंगे जो दो नॉट होते है उनके बीच वाले कोड को मिडल में जो दो कॉड आते उनको लेके हमें यहाँ पर बिड्स डालना है और सिंपल नॉट लगाएंगे झालना होते हैंगे हुआएंगे पर दो दो कॉग झालना है यह हुआएंगे बदिए झबने lieg हैं, यो खाइसे साहरा चाहराओरत। जोग बंगो टूम अर्ड़ झुटश को बाल बिरोच नर्ड बार करना दो तरी जुट जो प्तार बड़ने खर देम्टा करदा में अला प्तार नर्ड़ने को बाल बूबा है तो फ्रेंट जैसे कि मैंने यह उपर के लाइन बीट्स लगा के कम्प्लीट की थी उसी तरह से मैंने और एक लाइन यहां पे बीट्स आइड किये है अब जो है हमें यहां नीचे से सिंपल नॉट लगाती हो इसके हाइड बनानी है आपको बास्केट की हाइड जीतनी चाहिए वहां तक आप इस सिंपल नॉट लगा के इसके हाइड बना लीजिए तो यहां पे मैंने साथ लाइन तक ही यह सिंपल नॉट लगाती होए यह पूरा सरकल कंप्लीट हिया है अब जो है हम नीचे रिंग लगाएंगे जो कि हमारी साड़े चर इंच की रिंग है इस रिंग को हम इस तरह से अंदर डालेंगे और सभी कॉड को बाहर निकालेंगे इस तरह से अब जो है एक एक कॉड लेके हम इसके उपर राप करेंगे हश दो कि पम और दो कि पाल प्रेड़ भी दो है सबाडुर कर दो कर दो तो दिए इसी तरह से ये पूरा सरकल हमें ये कॉड इस रिंग से अटेच करने है तो ये रिंग हमने इससे अटेच की है अब चोहे कोई भी एक लंबी कॉड लेंगे और इस कॉड को इस तरह से हम रैप करती हुए राउंड करेंगे तरह से अटबी है अटेच करेंगे तो देखिए इस तरह से मैंने ये पूरा एक सरकल गी कम्प्लीट करके यहां से स्टार्ट किया था यहां पर एक सरकल कम्प्लीट हो गया तो मैंने यही कॉर्ड को इसके अंदर के साइड टर्न कर लिया और फिर से वही डिजाइन हम फिर एक क्राउंड कम्प्लीट करेंगे तो देखे फ्रेंड्स यहां पर मुएने राउंड भी कम्प्लीट करते हुए यह जो कॉर्ड है पर मैंने अंदर की तरफ, थर्ड राउंड की तरफ मैंने इसे गुमाया है इसी तरज से यह राउंड राउंड करती हुए हमें यह पुरा एंड करना है तो देखे फ्रेंट्स इस तरह से राउंड करती हुए हमेंばい Options रंड कर दिया और इन हमारा फिनिश हो गया है तो इस तरह से ये हमारा बास्केट बनके रेड़ी है तो फ्रेंड्स ये ता हमारा माई क्रेम बास्केट का वीडियो तो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब की बाज में जो बेल आइकोन आते है उसे प्रेस करना ना भूले ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और वन्स अगेन हापी गनेश चतुरती तो आल एंड हाँ क्वेशन अनसर शेशन को याद रखियो और प्लीज कमेंट बिलो मैं सभी क्वेशन के आइसर दूँगी विद ने थैंक यू, बाबाई, टेक केर